limit n tends to infinity summation r equal to 1 to n root n by root r into 3 root r plus 4 root n का whole square dx इसका value बताना है क्या होगा तो इसको solve करने के लिए इसको हम लोग integration में convert करेंगे देखो पहले लिखते हैं तो limit n tends to infinity summation r equal to 1 to n root n divide में यहां डिवाइड में जो अंदर में ब्रैकेट के अंदर उससे root n बाहर निकालते हैं बाहर तो n आ जाएगा क्योंकि whole square है तो n होगा और यहां पर root r हो गया और यहां पर होगा 3 root r by root n plus 4 का whole square होगा इतना तो अब देखो यह जो root n है वो नीचे लाएगे तो root r by root n हो जाएगा मतलब हर जगा r by n के form में लिखना होता है तो limit n tends to infinity होगा summation of r equal to 1 to n होगा और 1 by n हो जाएगा और यहां पर होगा 1 by root r by root n और 3 into root r by root n plus 4 का whole square जब इसको हम लोग integration में convert करेंगे तो integration में convert करने के लिए क्या क्या conversion होता है r by n को हम लोग x लिखेंगे 1 by n को लिख देंगे dx ठीक है और limit अब देखो limit limit जब लिखेंगे lower limit जब आर का value 1 है 1 by n और n tends infinity है तो 0 हो जाएगा अब आर का value n है तो n by n 1 हो गया तो 1 हो जाएगा ठीक है 1 by n लिखाव है न यहां पर इस 1 by n को लिख देंगे हम लोग dx ठीक है और यहाँ पर हो जागा 1 by r by n को लिखेंगे x तो यह होगा root x ठीक है और यह हो जागा 3 into root x plus 4 का whole square इतना हो गया अब इसको हम लोग solve करेंगे जिसके लिए हम लोग को substitution करना पड़ेगा और यहाँ पर 3 root x plus 4 को t मानना पड़ेगा तो 3 root x का differentiation 1 by 2 root x और 4 का difference in 0 into dx equal to dt हो जाएगा तो dx by root x equal to 2 by 3 dt है क्योंकि यहाँ पर root x divide में है तो अब देखो lower limit जब रखेंगे 0 जब 0 रखेंगे तो यह हो जाएगा t का value 4 जब 1 रखेंगे तो हो जाएगा 7 तो 4 से 7 हो गया dx by root x है dx by root x को लिखेंगे 2 by 3 dt तो 2 by 3 बाहर लिखते हैं यहाँ पर हो जाएगा dt और divide में हो जाएगा t का square ठीक है तो dt by t square हो गया dt by t square की integration केतना होता है minus 2 by minus 1 by t होता है क्योंकि t के power minus 2 हो जाएगा minus 2 plus 1 minus 2 plus 1 तो minus 1 by t होगा minus 1 by t 4 से लेकर 7 तक यह होगा तो 2 by 3 का 2 by 3 अगर हम लोग रखेंगे 7 तो हो जाएगा minus 1 by 7 और plus 1 by 4 ठीक है LCM ले लो तो जब LCM लेंगे तो 28 होगा 7 4 जाए 28 7 4 तो minus 4 plus 7 ठीक है minus 4 plus 1 कितना 3 होता है तो 2 by 3 into 3 by 28 यह 3 3 कट गया और 2 से 28 कर जाएगा 14 टामस में तो answer आजाएगा 1 by 14 ठीक है 1 by 14 यहाँ पर कौन सा option में है C option में है